नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं प्री एक्सपेंसेस की बुकिंग आपको कैसे करनी है Tally Prime में। तो छोटा सा इन ब्रीफ में मैं आपको बता देती हूँ कि प्री एक्सपेंसेस कहते किसे हैं। प्री एक्सपेंसेस जो होते हैं वो हमारे फ्यूचर के एक्सपेंसेस होते हैं जो हम अपने करेंट बुक में बुक कर लेते हैं। जैसे कि सपोज़ कीजिए आपका ऑफिस का रेंट टेन थाउजेंड है एंड आपने अपने मकान मालिक को पंद्रह महीने का एक साथ रेंट पे कर दिया है, जबकि आपकी लाइबिलिटी नहीं थी, आपने पे कर दिया है, तो इस टाइप के एक्सपेंसेस को हम कहते हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस। तो आज के इस वीडियो में आगे मैं आपको बताऊंगी कैसे, पहले मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी ना, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कैसे इस एंट्री को रिकॉर्ड करना है आपको Tally Prime में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं और न्यू व्यूवर है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए सो that मैं भी अप्रिशिएट हो सकूँ एंड इस टाइप की वीडियोस ला सकूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, देख लेते हैं कि प्रीपेड एक्सपेंसेस को आपको कैसे बुक करना है Tally Prime में। यहाँ पे मैंने डिटेल प्रिपेयर किया है। एंट्री करने से पहले, एंट्री रिकॉर्ड करने से पहले इन डिटेल्स को हम देख लेते हैं। Prepaid expenses, so prepaid expenses are future expenses that are paid in advance and hence recognise initially in as a assets. तो यहाँ पे जो प्रीपेड एक्सपेंसेस होते हैं वो हमारे फ्यूचर एक्सपेंसेस होते हैं जिनको हम एडवांस में पे कर देते हैं। तो यहाँ पे जो प्रीपेड एक्सपेंसेस है, the most common types of prepaid expenses are prepaid rent and prepaid insurance expenses. तो ये कुछ कॉमनली एग्जांपल्स हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस के। अब सेकेंड आपके माइंड में क्वेश्चन अराइज होगा कि जो प्रीपेड एक्सपेंसेस है इसकी calculation हमें कैसे करनी है, how to calculate prepaid expenses with example. तो यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया है, monthly rent let suppose ten thousand है, प्रीपेड रेंट फॉर फिफ्टीन मंथ का अगर आपने किया है तो टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई फिफ्टीन करेंगे तो वन पॉइंट फाइव लाख आएगा। Rent had to be paid for twelve month for financial year twenty three twenty four के लिए अगर आप रेंट पे करते हैं तो टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई ट्वेल्व करेंगे तो वन पॉइंट टू लाख आपको करना है। जो प्रीपेड आपका रेंट अमाउंट आएगा वो थर्टी थाउजेंड आएगा, जो कि लाइबिलिटी नहीं बनती है। हमने थ्री थाउजेंड थर्टी थाउजेंड हमने किया है पे, तो यहाँ पे जो हमारा पूरे ईयर का बन रहा है वन पॉइंट टू लाख माइनस करेंगे वन पॉइंट फाइव से तो थर्टी थाउजेंड यहाँ पे हमारा प्रीपेड रेंट एक्सपेंसेस अमाउंट आ रहा है। तो इस टाइप से आपको calculation करनी है। तो इस टाइप से आप प्रीपेड एक्सपेंसेस का जो अमाउंट है वो calculation कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको यहाँ पे एग्जांपल के रूप में बताया है, आप इस तरीके से कर सकते हैं।
अब कैलकुलेशन आपने कर ली, कैलकुलेशन करने के बाद अब आपको एंट्री कैसे करनी है, तो यहाँ पे एंट्री भी देख लेते हैं। वर्बली एंट्री मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ, फिर उसके बाद हम Tally Prime में कैसे इसको रिकॉर्ड करना है ये देखेंगे। अब यहाँ देखिए काफ़ी सारे लोग झंझट नहीं लेना चाहते, इसलिए वो एडवांस में रेंट पेड कर देते हैं कि कौन बार बार एवरी मंथ पेड करेगा। तो यहाँ पे अगर आपने फिफ्टीन मंथ का या फिर टू इयर्स का, थ्री इयर्स का अगर एडवांस में आप रेंट पे करते हैं तो आपको इस टाइप से कैलकुलेशन करनी है जैसे मैंने आपको बताया है। यहाँ पे मैंने फिफ्टीन मंथ का बताया है, पीरियड कुछ भी आप ले सकते हैं, जो भी आपका पीरियड होगा। तो आपका ट्वेल्व मंथ से माइनस कर देंगे तो वो आपका प्रीपेड निकल के आएगा। अब यहाँ देखिए how to enter expenses with prepaid expenses. तो यहाँ पे जो रेंट आपने दिया है फिफ्टीन मंथ का वन पॉइंट फाइव लाख डेबिट कर देना है। कैश से दिया है या फिर बैंक से दिया है तो वो कैश या फिर बैंक जो है वो क्रेडिट हो जाएगा। Adjustment enter for prepaid expenses, जो एडजस्टमेंट की एंट्री आप पास करेंगे तो उसको हम कैसे पास करेंगे, ये जो प्रीपेड एक्सपेंसेस है रेंट का वो आपने कितना एक्स्ट्रा दिया है, यानी कि जो आपका पूरे ईयर का बन रहा था 1.2 लाख बन रहा था, बट आपने 1.5 लाख कर दिया है, तो 30,000 हम डेबिट कर देंगे प्रीपेड रेंट एक्सपेंसेस को, और जो रेंट एक्सपेंसेस है वो 30,000 से क्रेडिट हो जाएगा। अब चलिए Tally Prime में कैसे इसको रिकॉर्ड करना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले जो बेसिक्स लेजर है उसको हम क्रिएट कर लेंगे। Tally Prime को ओपन करने के बाद आपको क्रिएट पे जाना है एंड उसके बाद सबसे पहला लेजर हम क्रिएट करेंगे रेंट एक्सपेंसेस का। इसका जो ग्रुप आपको सेलेक्ट करना है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस करना है। इसके ऊपर GST not applicable not applicable रखते हुए इसको सेव कर लीजिए। नेक्स्ट हम क्रिएट करेंगे प्रीपेड रेंट एक्सपेंसेस। इस टाइप से लेजर आप क्रिएट कर लीजिए। अब इसको हम रखेंगे करेंट असेट्स में। अब यहाँ पे करेंट असेट्स में क्यों रखेंगे वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। जो आप ट्वेल्व मंथ के बाद जो थ्री मंथ यानी कि फिफ्टीन मंथ का हमने किया था, तो थ्री मंथ जो हमने एक्स्ट्रा किया है एडवांस में वो आपका एडवांस पेमेंट है, आपकी लाइबिलिटी नहीं थी बट आपने पे किया, इसलिए इसका लेजर हम करेंट असेट्स के अंडर में रखेंगे क्योंकि वो आपके करेंट असेट्स के अंडर में आ गया है। तो इस टाइप से बेसिक्स लेजर हमने क्रिएट कर लिए हैं। अब गेटवे ऑफ Tally से आपको वी प्रेस करना है एंड यहाँ से जर्नल वाउचर हम सेलेक्ट कर लेंगे राइट हैंड साइड से। एफ टू प्रेस कर लीजिए। सपोज़ कीजिए आपने ईयर के स्टार्टिंग में अप्रैल मंथ में ही आपने 15 मंथ का रेंट पेड कर दिया है, तो हम डेट चेंज कर लेंगे एंड उसके बाद हमें डेबिट क्या करना है, रेंट एक्सपेंसेस, और जो टोटल हमने पे किया था 1.5 यानी कि वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हम डेबिट कर देंगे। कैश से किया है तो कैश को क्रेडिट कर दीजिए, बैंक से आपने किया है तो बैंक को आप क्रेडिट कर दीजिए। नरेशन में आप मार्क कर दीजिए कि जो आपने रेंट पेड किया है वो आपने 15 मंथ के लिए किया है, तो नरेशन आप जितना भी डिटेल में मार्क करना चाहें वो आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नरेशन मार्क कर देती हूँ।
Being rent paid for financial year twenty three twenty four and three month हमने एडवांस में एक्स्ट्रा कर दिया है। तो सब कुछ आप नरेशन में डिटेल में मार्क कर सकते हैं। अब ये एंट्री हो गई जो हमने पेमेंट किया है उसकी एंट्री। अब चलिए बैलेंस शीट में हम देख लेते हैं कि इसका इम्पैक्ट कहाँ कहाँ पड़ा है। तो गो टू में चलते हैं एंड वहाँ से हम बैलेंस शीट को ओपन करेंगे। अब उसके बाद हमें ओपन करना है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। इसके अंडर में हमारा जो रेंट एक्सपेंसेस है वो आप देख सकते हैं 1.5 लाख आपको यहाँ पे अप्रैल मंथ में ईयर के स्टार्टिंग में हमने किया है, वो आपको यहाँ पे शो हो रहा है। अब जब हम फाइनेंशियल ईयर 23-24 का बुक क्लोज करेंगे, फाइनल करेंगे, तो ये जो थ्री मंथ हमने एक्स्ट्रा पेड किया है उसको एडजस्टमेंट की एंट्री के साथ यहाँ पे हम एडजस्ट करेंगे, क्योंकि हमारी लाइबिलिटी नहीं थी, हमें बुक्स फाइनल करना होता है, बैलेंस शीट फाइनल करनी होती है। तो जो एक्स्ट्रा थ्री मंथ का बुक हमने किया है उसको हम कैसे एडजस्ट करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। एडजस्टमेंट एंट्री के थ्रू हम यहाँ पे करेंगे। तो जर्नल वाउचर आपको सेलेक्ट करना है and thirty first of March twenty four का मैंने डेट सेलेक्ट कर लिया है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो रेंट एक्सपेंसेस में थ्री मंथ का एक्स्ट्रा था उसके लिए सबसे पहले Prepaid rent एक्सपेंसेस का जो लेजर है, जितना भी एक्स्ट्रा है, थ्री मंथ का एक्स्ट्रा था तो थर्टी थाउजेंड से हम डेबिट कर लेंगे। और उसके बाद जो रेंट एक्सपेंसेस हैं, पहले हमने डेबिट किया था तो रेंट एक्सपेंसेस को हम यहाँ पे क्रेडिट कर लेंगे थर्टी थाउजेंड रुपीज़ से, यानी कि रिवर्स एंट्री हो रही है। अब आप देख सकते हैं रेंट एक्सपेंसेस के लेजर में डेबिट साइड में उसी के नीचे आपको वन पॉइंट टू लाख शो हो रहा है, तो इस टाइप से एडजस्ट अमाउंट हो गया है। नरेशन में आप मार्क कर सकते हैं कि ये एडजस्टमेंट एंट्री है जो थ्री मंथ की हमारी लाइबिलिटी थी 2024-25 फाइनेंशियल ईयर के लिए। नरेशन में आप डिटेल में इसको मार्क कर सकते हैं। अब फाइनली हम बैलेंस शीट को ओपन करेंगे, गो टू में चलते हैं, बैलेंस शीट में चलते हैं। उसके बाद सबसे पहले मैं आपको शो करती हूँ करेंट असेट्स पे क्लिक करके Prepaid rent एक्सपेंसेस में आप देखेंगे थर्टी थाउजेंड आपको डेबिट साइड में शो हो रहा है। तो जो हमारा एडवांस है ये हमें करेंट असेट्स में शो होगा। और उसके बाद जो रेंट एक्सपेंसेस है वो भी मैं आपको शो करती हूँ। हमारा बुक्स सही हो गया है फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के लिए। एडजस्टमेंट एंट्री पास करने के बाद कुछ इस टाइप से आपको इसका इम्पैक्ट शो होगा। तो अब यहाँ पे हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में रेंट एक्सपेंसेस को ओपन कर लेते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे वन पॉइंट टू लाख आपको यहाँ पे शो हो रहा है, जो कि पूरे ईयर का रेंट हमने बुक कर लिया है। टेन थाउजेंड पर मंथ था तो ट्वेल्व मंथ का वन पॉइंट टू लाख शो हो रहा है। सबसे पहले हमने बुक किया था वन पॉइंट फाइव लाख, यहाँ पे थर्टी थाउजेंड की एडजस्टमेंट एंट्री हमने पास की है तो यहाँ पे आपको शो होगा क्रेडिट साइड में। तो अब एडजस्ट होने के बाद जो फाइनल बैलेंस बच रहा है 1.2 लाख, यानी कि एग्जैक्ट पूरे 12 मंथ का रेंट हमने बुक कर लिया है। इसी टाइप से प्रीपेड एक्सपेंसेस की एडजस्टमेंट एंट्री आपको पास करनी है। सो इससे आपका बुक बैलेंस हो जाएगा, बैलेंस शीट भी proper and proper expenses book हो जाएंगे।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। अगर आप अपने अकाउंटिंग को इम्प्रूव करना चाहते हैं, अच्छा करना चाहते हैं, तो मेरे वीडियोस को डेली बेसिस पे फॉलोअप कीजिए, डेली बेसिस पे देखा कीजिए, तो आप अकाउंट्स का वर्क सीख जाएंगे एंड इंडिपेंडेंटली सक्सेसफुली आप अपने ऊपर निर्भर होके इंडिपेंडेंटली अकाउंट्स का वर्क कर पाएंगे। I hope ये जो वीडियो मैंने आप लोग के साथ शेयर की है, ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.